कहते हैं नदी किनारे रूखड़ा जब तब होए विनाश। नदी के किनारे अगर कोई पेड़ होगा तो वह विनाश में तो जाएगा ही, कभी न कभी कटकर वह नदी में चला ही जाएगा। Nepal ने बड़ी गलती कर दी चीन का साथ लेकर, और अब Nepal को भारत से चाहिए मदद। लेकिन भारत के रो प्रमुख के Nepal जाने पर क्या चीन ने Nepal में बवाल मचाना शुरू कर दिया है? वहीं दूसरी तरफ एफएटीएफ की लिस्ट से बाहर निकलने में एफएटीएफ की मीटिंग में पाकिस्तान को सबसे बड़ा धोखा दिया चीन ने। और आखिर चीन ने ऐसा धोखा क्यों दिया? इसके अलावे बहुत कुछ, आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। दुर्जन की संगति उतनी ही खराब होती है जितनी की आस्तीन में सांप को पालना। Nepal अब इस चीज को भुगत रहा है। Nepal के राजनेताओं को शायद अब यह बात समझ में आ गई है कि Nepal अब चीन के कब्जे में जा रहा है और Nepal का हाल भी तिब्बत की तरह होने वाला है, जिसके बाद कथित तौर पर Nepal को भारत से चाहिए मदद। हाल ही में भारत के रो के प्रमुख सामंत कुमार गोयल ने काठमांडू में प्रधानमंत्री Oli से बात करी, जिसके बाद ऐसा कहा जा रहा है कि चीन ने Nepal में एक नया बवाल खड़ा कर दिया है। आखिर चीन ने ऐसा क्या किया है? वहीं दूसरी तरफ अपने दूसरे पड़ोसी Nepal में भी कुछ भयंकर चल रहा है। अब ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि प्रधानमंत्री केपी शर्मा Oli चीन के चंगुल में बुरी तरीके से फंस गए हैं, जिससे निकलने के लिए उन्हें भारत की मदद चाहिए और इसी कारण उन्होंने भारत के रो प्रमुख को अपने देश में मीटिंग के लिए बुलाया। नौ घंटे की मीटिंग हुई बंद कमरे में। कहा तो यह भी जा रहा है कि, कि नौ सदस्यीय टीम का नेतृत्व करते हुए गोयल ने प्रधानमंत्री केपी शर्मा Oli, पूर्व प्रधानमंत्रियों पुष्प कमल दहल, शेर बहादुर देउबा, माधव कुमार Nepal के साथ साथ कई नेताओं से मुलाकात करी। वैसे इस मुलाकात के बारे में ज्यादा जानकारी कहीं भी नहीं है, लेकिन अब चीन ने बवाल खड़ा कर दिया है Nepal में। ऐसा कहा जा रहा है कि चीन के समर्थित नेता अब इस मीटिंग को लेकर बड़ा बखेड़ा खड़ा कर रहे हैं और ये नेता यह पूछ रहे हैं कि Oli आखिर रो के प्रमुख से अकेले में क्यों मिले? एक राजनयिक स्तर पर जो नियम होना चाहिए उसका पालन Oli ने क्यों नहीं करा? वैसे आपको बता दें, ये वही नेता है जो यह सवाल नहीं करते हैं कि हो यान की आखिर किस राजनीतिक नियम का पालन करते हुए कहीं भी घुस जाती हैं, कहीं भी पहुंच जाती हैं। वैसे Nepal की राजनीति में चीन की पकड़ को नकारा नहीं जा सकता है।
और यही कहा जा रहा है कि जिस तरीके से कब्जे में लेते जा रहा है Nepal को चीन, उससे बचने के लिए अब Nepal रास्ता तलाश रहा है। वैसे Nepal को तैयार रहना चाहिए क्योंकि उसके घर के अंदर भी चीन के समर्थक हैं। ऐसे में वो कभी नहीं चाहेंगे कि चीन के प्लानिंग में किसी तरह का व्यवधान पड़े। वैसे गुरुवार शाम Nepal के प्रधानमंत्री केपी शर्मा Oli के कार्यालय ने आखिरकार पुष्टि कर दी कि सामंत कुमार गोयल ने बुधवार की शाम उसके, उनके साथ बैठक करी थी। रो प्रमुख बुधवार को काठमांडू पहुंचे थे। उनके इस मिशन को गुप्त रखा गया था। प्रधानमंत्री के प्रेस सलाहकार सूर्य थापा ने कहा कि गोयल और Oli की मुलाकात बुधवार के शाम को वालू वाटर में हुई थी। बैठक में गोयल ने सदियों पुरानी दोस्ती को लेकर अपनी प्रतिबद्धता दोहराई और सीमा मुद्दों को बातचीत और द्विपक्षीय सहयोग से सुलझाने की बात कही। हालांकि थापा ने यह नहीं बताया कि बैठक में Oli ने क्या कहा। वहीं दूसरी तरफ हमारे दूसरे पड़ोसी पाकिस्तान क्या एफएटीएफ लिस्ट से बाहर आ गए? फैसला आ चुका है। इस वक्त दुनिया में बड़ी हलचल मची हुई है। लगभग दुनिया का हर देश दो तरह की लड़ाइयों से जूझ रहा है। एक तो महामारी ने परेशान कर रखा है और वहीं दूसरी ये सारे देश किसी न किसी बड़े लड़ाई की तैयारी कर रहे हैं। चीन का आयरन ब्रदर बना पाकिस्तान खुद बड़ी समस्या से घिरा हुआ है। एक तरफ जहां सिंध में पाकिस्तान की आर्मी और पाकिस्तान की पुलिस के बीच टसन बरकरार है और जो एक गृह युद्ध का रूप ले रही है, तो वहीं दूसरी तरफ इमरान खान सरकार की समस्याएं खत्म होने का नाम नहीं ले रही हैं। और सबसे बड़ी बात है कि इस बार जिसने धोखा दिया है पाकिस्तान को, वह पाकिस्तान का ही आयरन ब्रदर है। इतना में तो आप समझ ही गए होंगे कि पाकिस्तान को इस बार किसने धोखा दिया और आखिर पाकिस्तान को क्यों धोखा दिया चीन ने। पाकिस्तान एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट से बाहर निकल सकता था, लेकिन उसके ही अपने आयरन ब्रदर ने उसका साथ नहीं दिया। तुर्की के लाख कोशिशों के बावजूद चीन ने पाकिस्तान का साथ नहीं दिया। आखिर क्या हुआ था? पेरिस में हुई ऑनलाइन बैठक में फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने पाकिस्तान को अपनी ग्रे लिस्ट में ही रखने का फैसला लिया और विपक्ष के विरोध समेत कई मसलों में बुरी तरह से उलझी इमरान सरकार के लिए यह बड़ा झटका माना जाता है। बैठक में तुर्की ने पाकिस्तान को बचाने की कोशिश करी, लेकिन चीन के साथ-साथ किसी भी देश ने उसका साथ नहीं दिया। अमेरिका, ब्रिटेन, France और Germany भी पाकिस्तान के सक्रिय आतंकी समूहों के खिलाफ एक्शन से संतुष्ट नहीं दिखे।
एफएटीएफ ने शुक्रवार को कहा कि पाकिस्तान सरकार टास्क फोर्स के ओर से दिए गए 27 पॉइंट्स को पूरा करने में नाकाम रही। इसके बाद यह फैसला लिया गया है। पाकिस्तान को जून 2018 में ग्रे लिस्ट में डाला गया था। चर्चा के दौरान तुर्की ने प्रस्ताव रखा कि सभी सदस्य पाकिस्तान के अच्छे काम पर भी विचार करें। 27 में बाकी बचे 6 पॉइंट्स पर काम पूरा होने का इंतजार करने के बजाय एक टीम पाकिस्तान भेजकर अंतिम मूल्यांकन करना चाहिए। एफएटीएफ के 38 सदस्यों में से किसी ने भी प्लेनरी सेशन के दौरान तुर्की के इस प्रस्ताव का समर्थन नहीं दिया। इन सदस्यों में पाकिस्तान के करीबी सहयोगी चीन, मलेशिया, सऊदी अरब भी शामिल है। इससे साफ हो गया है कि फिलहाल एफएटीएफ की टीम पाकिस्तान में ऑन साइट विजिट नहीं लेगी। टास्क फोर्स ने पाकिस्तान को अगले रिव्यू तक ग्रे लिस्ट में ही रखने का फैसला लिया है और अब अगला रिव्यू फरवरी में होना है। वैसे आपको बता दें, अधिकारियों ने यह बताया है कि Pakistan money laundering, terror funding के खिलाफ लड़ाई में ग्लोबल कमिटमेंट और मानकों को पूरा करने में नाकाम रहा है। 27 सूत्रीय एक्शन प्लान में से उसने केवल 21 ही पूरे किए हैं। पाकिस्तान के ग्रे लिस्ट में बने रहने से उसके लिए अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी कि आईएमएफ, वर्ल्ड बैंक और यूरोपीय संघ से आर्थिक मदद मिलना मुश्किल हो जाएगा। देश की अर्थव्यवस्था पहले से ही खस्ताहाल है, विदेशी मदद नहीं मिलने से उसकी हालत और भी खराब हो जाएगी। वैसे आपको क्या लगता है, एफएटीएफ की लिस्ट से निकलने में पाकिस्तान की मदद चीन ने क्यों नहीं करी? क्या आपको भी ऐसा लगता है कि चीन चाहता है कि किसी तरह की आर्थिक मदद पाकिस्तान को न मिले और घुटनों के बल पर वह चीन से मदद मांगे और चीन का गुलाम बनकर रहे? कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।